प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार यानी आज दिल्ली के भारत मंडपम में देश के सबसे बड़े वैश्विक कपड़ा आयोजिन भारत टैक्स 2024 का उद्धाटन किया सोमवार से गुरुवार तक चार दिनों तक चलने वाले इस कारक्रम का उद्धेश भारत के कपड़ा उद्ध्यों को बढ़ावा देना और इसकी वैश्विक कॉंपिटीशन को बढ़ावा देना है PM मोदी ने 5F विजिन से प्रेणना लेते हुए भारत टैक्स कपड़ा क्षेत्र के लिए एक व्यापक डिश्टी कोंट पर केंद्रित है जिसमें फाइबर, फैबरेक और फैशन के माध्यम से खेट से विदेशी बाजारों तक गती विधिया पर जोड़ दिया जाएगा इस आयोजन ने अपने कपड़ा उद्योग को बढ़ाने और सतत्विकास को बढ़ावा देने के लिए भारत की प्रतिबधता को रिखांकित किया PM ने कहा कि आज का ये आयोजन अपने आप में ही बहुत खास है खास इसलिए क्योंकि ये एक साथ भारत की दो सबसे बड़े प्रदर्शनी केंद्रो भारत मंडपम और यशो भूमी में एक साथ हो रहा है उन्होंने कहा कि आज का ये आयोजन सिर्फ एक टेक्स्टाइल एक्सपो नहीं है इस आयोजन के एक सूत्र से कई चीज़े जुड़ी हुई है भारत टेक्स का ये सूत्र भारत के गौरफशाली इतिहास को आज की प्रतिभा से जोड़ रहा है भारत टेक्स का ये सूत्र टेक्नलोजी और ट्रेडिशन्स के संग पिरो रहा है भारत टेक्स का ये सूत्र शेली, स्थिर्टा, पैमाना और कौशल को एक साथ लाने का सूत्र है उन्होंने कहा कि विक्सित भारत के निर्मान में टेक्स्टाइल सेक्टर का योगदान और बढ़ाने के लिए हम बहुत विस्तृत दाइरे में काम कर रहे हैं हम परंपरा, प्राध्योगी की प्रतिभा और प्रसिक्षन पर फोकस कर रहे हैं नरेंद्र मोदी ने कहा कि हम कपड़ा मूल श्रिंखला के सभी तत्वों को पाच एफ के सूत्र से एक दूसरे से जोड़ रहे हैं पाच एफ की यात्रा फर्म, फाइबर, फैक्ट्री, फैशन से होते हुए फोरण तक जाती है उन्होंने कहा कि परिधान बनाने वाले हर दस साथियों में से साथ महिलाए हैं और हाथ करगा में तो इससे भी जादा है कपड़ा के अलावा खादी ने भी हमारे भारत की महिलाओं को नई शक्ती दी है मैं यह कह सकता हूँ कि बीते दस वर्षों में हमने जो भी प्रयास किये हैं उसने खादी को विकास और रोजगार दोनों का साधन बनाया है आप जानते हैं कि भारत ने आने वाले पती सान में विक्सित राष्ट का संकल्प लिया है विक्सित भारत के चार प्रमुक्स कम है गरीब, युवा, पिसान और महिलाज और भारत का टेक्स्ट्राइल सेक्टर इन चारों यानि गरीब, युवा, किसान और महिलाएं सभी से जुड़ा हुआ इसलिए भारत टेक्स ऐसे इस आयोज़न का महत्व बहुत बढ़ जाता है साथ जो भिक्सीत भारत के निर्मान में टेक्स्ट्राइल सेक्टर का योगदान और बढ़ाने के लिए हम बहुत विस्त्रुत दायरे में काम कर रहे हैं हम ट्रेडिशन टेक्नलोजी टैलेंट और ट्रेजिंग पर फोकस कर रहे हैं हमारी जो पारमपारिक विधाएं हैं इनको आज के फैशन की दिमांड के हिसाब ते कैसे अपडेट किया जाए डिजाइन को कैसे नयापन दिया जाएं इस पर बल दिया जा रहा है हम टेक्स्टाइल वेलुचेज के सभी एलिमेंट्स को फाईव एप के सुत्र से एक दुसरे से जोट रहे हैं और मुझे लगता है शायद जब तक आपका एक कारकम चलेगा पचासों लोग होंगे जो आपको बार बार फाईव एप सुनाते रहेंगे इसलिए भी आपको कंठस्त हो जाएगा और मुझे महां जाएंगे एक्जिबिशन में तो महां भी बार बार फाईव एप आपके सामने आएगा यह फाईव एप की आत्रां फार्म फाईबर फैक्टरी फैशन और फॉरें एक प्रकान से पूरा द्रश्य बारे सामने आपके इसी सिद्धान को ध्यान में रखते हुए हम किसान, बुनकरो, MSME, एक्षपोर्ट, सब यह को प्रसाइब कर रहे हैं MSME को आगे बढ़ाने के लिए हमने कई एहम कदम उठाये हैं हमने इंवेस्टमेंक और टर्न ओवर के लिहाग से MSME की परिभाशा में भी संसोदन गिया है इससे उद्योगों का स्केल और साइज बढ़ा होने के बाद भी उन्हें सरकार की योजनाओं का लाब मिल सकेता हमने कारीगरों और बाजार के बीच की दूरी कम की है देश में डारेक्ट सेल्स एग्जिबिशन्स और ओनलाइन प्रेस्वर्फर्म सेल्सिस में भी धाये बढ़ाई गए साथियों आने वाले समय में देश के अलग-अलग राज्यों में साथ पी-म मित्र पार्क बनाए जा रहे हैं ये योजना आप जैसे साथियों के लिए कितने बड़े अवसर लेके आने वाली हैं इसकी कलपना कर सकते हैं कोशिस यही है कि वेल्यूचेंज से जुड़ा पूरा एको सिस्ट्रम एक ही जगह पे तयार हो जहां एक modern integrated और world class infrastructure को plug and play facilities के साथ आपको उपलब्द कराए जाए इससे ना सिर्फ scale of operation बढ़ेंगे बलकि logistic उसका cost भी कम हो जाएगा साथियों आप जानते हैं कि textile और apparel sector देश में बड़ी संध्या में रोजगार देता है इसमें farm से लेकर MSME और export तक अनेक रोजगार बनते हैं इस पूरे sector में rural economy से जुड़े लोगों और महिलाओं की भी बड़ी भागीदारी होती है परिधान बनाने वाले हर दस साथियों में से साथ महिलाएं हैं और हेंडलूम में तो इससे भी जादा है टेक्स्ट्राई के अलावा खादी ने भी हमारे भारत की महिलाओं को नई शक्ति दीए मैं ये कह सकता हूँ कि बीते दस वर्षों में हमने जो भी प्रयास किये उसने खादी को विकास और रोजगार दोनों का साथन बनाया है यहादी काड़ी कामों में लाखों रूजगार बना रही है कि बीटे दस वर्षों में सरकार में करीब कल्यान की जो योजनाए बनाई है बीटे 10 वर्षों में देश में जो इनफ्रसक्तर डेवलोप्मेंट हुए है इससे हमारे टेक्स्ट्राइल सेक्टर को काफी लाब बिला।